Hello guys, welcome to the Mind Maintainer. So let's talk about समन मामला, वारंट मामला। समन मामले का वारंट मामले में, वारंट मामले का समन मामले में जारी किया जाना और समन मामले के विचारण प्रक्रिया का वारंट मामले के विचारण प्रक्रिया में परिवर्तन किया जाना, आज इसके बारे में डिटेल से बातें करेंगे। आप लोग नोट्स बनाते रहिए, आपको हेल्पफुल होगा। देखिए, समन मामला, हेडिंग डाल लीजिए, समन मामला। दंड प्रक्रिया संहिता की धारा टू डब्लू समन मामले को परिभाषित करती है। धारा टू डब्लू के अनुसार समन मामले से तात्पर्य ऐसे मामले से है जो किसी अपराध से संबंधित है और वारंट मामला नहीं है। जो वारंट मामला नहीं है वो समन मामला है। अतः समन मामला ऐसा मामला है जो पहला पॉइंट किसी अपराध से संबंधित हो, दूसरा पॉइंट वारंट मामला नहीं हो और दो वर्ष या दो वर्ष से कम दंडनीय या केवल जुर्माने से दंडनीय कारावास या जुर्माना दोनों से दंडनीय अपराध समन मामला के अंतर्गत आते हैं। समन मामला क्या है, देखिए पहला पॉइंट फिर से revise कर देते हैं। किसी अपराध से संबंधित हो, दूसरा वारंट मामला ना हो, दो वर्ष या दो वर्ष से कम दंडनीय या केवल जुर्माने से दंडनीय कारावास या जुर्माना दोनों से दंडनीय अपराध समन मामले के अंतर्गत आता है। समन मामले में ओनली इतना ही लिखना है। अब नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए, वारंट मामला। वारंट मामला टू एक्स दंड प्रक्रिया संहिता की धारा टू एक्स वारंट मामले को परिभाषित करती है। धारा टू एक्स के अनुसार वारंट मामले से तात्पर्य ऐसे मामले से है जो मृत्यु, आजीवन कारावास या दो वर्ष से अधिक के कारावास से दंडनीय किसी अपराध से संबंधित है। अतः वारंट मामला ऐसा मामला है जो पहला पॉइंट मृत्यु या आजीवन कारावास से दंडनीय किसी अपराध से संबंधित है अथवा दूसरा पॉइंट दो वर्ष से अधिक के कारावास से दंडनीय है। देखिए समन मामला हो गया, वारंट मामला हो गया। अब देखिए समन मामले में वारंट एवं वारंट मामले में समन का जारी किया जाना, धारा सत्तासी, एट्टी सेवन और दो सौ चार बी, टू हंड्रेड फोर बी। देखिए ये बताती कहती है, इसका डिफिनेशन लिखिए। सामान्य नियम यह है कि समन मामले में अभियुक्त को न्यायालय में उपस्थित होने के लिए समन जारी किया जाना चाहिए तथा वारंट मामले में अभियुक्त को न्यायालय में उपस्थित होने के लिए वारंट जारी किया जाना चाहिए। दंड प्रक्रिया संहिता की धारा सत्तासी व दो सौ चार बी इस सामान्य नियम का अपवाद प्रस्तुत करता है।
देखिए, धारा सत्तासी के अनुसार, धारा सत्तासी के अनुसार यदि न्यायालय को यह प्रतीत होता है कि अभियुक्त या तो फरार हो गया है या समन का पालन नहीं कर रहा है अथवा समन की सम्यक तामीली के बावजूद निश्चित समय पर गैर हाजिर रहता है, नहीं आता है एवं गैर हाजिरी का कोई कारण भी नहीं बताता है कि क्यों नहीं आ रहे हैं, तो न्यायालय कारणों को रिकॉर्ड करते हुए गिरफ्तारी के लिए समन मामले में वारंट जारी कर सकता है। इस संहिता के 204 बी के अनुसार, 204 बी के अनुसार न्यायालय स्वयं के विवेक के आधार पर वारंट मामले में भी अभियुक्त के विरुद्ध समन जारी कर सकता है। आपको इतना इसमें लिखना है। अब नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए, समन मामले के विचारण प्रक्रिया का वारंट मामले के विचारण प्रक्रिया में परिवर्तन किया जाना, धारा 259, सेक्शन 259 धारा दो सौ उनसठ। देखिए इसमें दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 259 के साथ समन मामले की विचारण प्रक्रिया के दौरान मजिस्ट्रेट को अगर लगता है कि अभियुक्त व्यक्ति को छः माह से अधिक के कारावास का दंड दिया जाना चाहिए तो मजिस्ट्रेट न्याय हित में उचित समझता हो तो समन मामले के विचारण प्रक्रिया को वारंट मामले के विचारण प्रक्रिया में परिवर्तित कर सकता है। परंतु वारंट मामले की विचारण प्रक्रिया को समन मामले की विचारण प्रक्रिया में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। देखिए इस बात का ध्यान दीजिएगा, समन मामले को तो कन्वर्ट किया जा सकता है लेकिन वारंट मामले को समन मामले में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वारंट मामले की विचारण प्रक्रिया कठोर एवं लंबी होती है। अतः कठोर विचारण की प्रक्रिया की जगह जगह पर सामान्य विचारण की प्रक्रिया को अपनाया जाएगा तो अभियुक्त के साथ अन्याय हो सकता है। यही कारण है कि वारंट मामले के विचारण प्रक्रिया को समन मामले का विचारण प्रक्रिया में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर ज़्यादा जल्दी हम बोले हैं या स्पीड में बोले हैं तो आप लोग वीडियो को रोक कर नोट्स बना सकते हैं एंड प्रैक्टिस कर सकते हैं, और मेंस में लिखने के लिए इतना इनफ है। बाकी आगे नेक्स्ट टॉपिक पे अन्वेषण जांच पे बात करेंगे। Thank you.